तो कर हमने स्टार्ट किया था इलेक्ट्रो केमिस्ट्री इलेक्ट्रो केमिस्ट्री में हमने इलेक्ट्रो केमिकल सेल गैलवानिक सेल होल्टाइक सेल के बार में पढ़ा था उसमें हमने एक्जाम्पल लिया था डैनियल सेल का तो डैनियल सेल इसे एक्जाम्पल अप तुन डेसान कैमिकल र्याक्शन हो रही थी कि उसके आसे हम इलएक्रिक क्रड़्स कर रहे तो धानियरन से में डेकर लुप्रीज गया होता है मिससाओ करने का फनक्शन क्या रहे गा तिसमित प्रश आपढ़ी। अइस सल्टिक होना चाहि Under enjoy a do not 앉h Oxidation, Anode, Negative. Anode पर निगेटिव चार्ज वहाँ में और क्या होगा? Oxidation होगा. Anode पर हमेशा Oxidation. कौन से साइड में रहेगा? लेट साइड में. तो अगर सेल दिया है, तो उसकी reaction हमें लिखना आती है. Reaction में electron नहीं दिखने चाहिए. Reaction में electron नहीं होने चाहिए. After that हमने देखा electrode potential. तो electrode potential दो तरह की होते हैं. एक होता Oxidation potential और दूसरा है reduction potential. But हमें IUPAC ने क्या बोला था? हमें IUPAC ने बोला था कि जो reduction potential है, वही electrode potential है. जो इलेक्टोड पोटेंशल है वही रिड़क्ट जो रिड़क्शन पोटेंशल है वही रिड़क्ट पोटेंशल है वही इलेक्टोड पोटेंशल है standard condition देखी कि हमने E0 standard condition कब होगी जब concentration 1 molar होगा partial pressure 1 ateum होगा temperature 25 degrees Celsius अगर होता है very good तो वहां पर हम क्या कहेंगे, standard condition, उसके बाद हमने EMF देखा, EMF के से आया formula, that is the difference in two electrodes, तो EMF, E cathode minus E anode, standard condition में, E naught cell is equal to E naught cathode minus E naught anode, concentration same दिया है, तो यह formula यूज़ करना है, अगर concentration change हो रहा है, तो nurse equation भी हमने देख लिया था, क्या था nurse equation, E cell is equal to E naught cell minus 2.303 RT by NF, log to the base 10, concentration product upon concentration of the reactant, concentration of product upon concentration of reactant, उसको हमने reaction quotient भी कहा है, अभी मैं आगे बात करूंगी, equation आया कहा से nurse equation, यह भी मैं discuss करूंगी आज, क्यूंकि हमने numerical chart AQ हुआ था nurse equation पे, अगर मुझे nurse equation में, F होता है, that is a Faraday's constant, उसकी वालू थी 96500 को लग, N था number of electron loss, number of electron gain, या number of transfer, then T अगर 25 degree, मतला temperature अगर 25 degree Celsius है, तो हमने equation निकाला, E cell is equal to inod cell minus 0.0591 divided by and log to the best day product upon reactant, concentration product upon concentration of reactant, और इसी के हमने चार्ड एक ही numericals देखा था, उसमें light चली गई थी, तो हमने निकाला था oxidation potential and reduction potential, हमने किसके बाद की थी? Oxidation potential and reduction potential की calculate किया था, तो चलो पहले हम numericals कर लेते हैं हमारे, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, Right on, कद हमें कोशन किया था? Second question, Find the, Find the, Reduction potential, Reduction potential Potential And Oxidation potential Oxidation Potential Of Of Chromium solid CR 3+, Concentration दिया है, 0.1 molar At At 25 Degree Celsius इसमे At 25 Degree Celsius पात कर रहा है, क्या आप लोग ट्राय करोगे या मैं करके निकाओ? आप लोग ट्राय करोगे या मैं करोगे? अगर पढ़ा होगा आप लोगो ने कर जाके तो आप ट्राय कर सकते हो, क्या-क्या निकालना है? Reduction Potential and Oxidation Potential Reduction Potential and Oxidation Potential उसका opposite sign change कर देना तो उसका opposite आप जाएगा चोड निकाले एक वैलू तो मैंने दी नहीं एक वैल अथर वह गुड़ अथर वह गुड़ अथर वह वेरी गुड़ मैंने वो दिया ही नहीं है यह नौट नहीं दिया है बाकी लोग कैलकुलेशन कैसे कर रहे हो? CR 3 प्लस से CR दिया है गीवन है माइनस 0.75 माइनस 0.75 कल का जो एंसर था वो था शायद 0.5 0.5 था कल का एंसर रिदक्शन पोटेंशल माइनस 0.5 है था और पोटेंशल प्लस 0.5 कल दिया था शायद मैंने FE का दिया था ना FE से FE 2 प्लस वाला FE से FE 2 प्लस चला स्वाल करें पहले क्या निकालू रिदक्शन पोटेंशल तो हम जाता रिदक्शन पोटेंशल की बात करते हैं तो हम बात करेंगे रिदक्शन पोटेंशल इसकी बात करें रिदक्शन पोटेंशल रिदक्शन क्रोमियम से प्लस 3 जा रहा है, तो हमें प्लस 3 से क्या करना है, 3 इलेक्ट्रोन गेन करना है, और यहाँ पर क्या होगा, क्रोमियम, इसका कॉंसेंट्रेशन दिया बिटा, 0.1 मोलार, यहाँ पर यह तो सॉलिट स्टेट में है, सही है, एक्वेशन क्या है, E cell is equal to E naught minus 25 degree Celsius पर है, तो क्या आगा, 0.059 by N, N की वैलू कितनी है यहाँ पर, 3 होगी, 3 इलेक्ट्रोन, यहाँ पर 3, log to the best pen, प्रोड़क्ट को सा है, क्रोमियम, रियाक्टन, CER 3 प्लस का कॉंसेंट्रेशन, गुड, साही साही है, E naught कितना दिया है, CER 3 प्लस से CER दिया हुआ है, रिदक्शन पोटेंशिल, माइनस 0.75, 0.059 by 3, log to the best pen, क्रोमियम तो 1 होगा, सॉलिट का कॉंसेंट्रेशन, हमेशा 1 होता है, नहीं प्रतिक, गलत हो रहा है, 1, CER 3 प्लस कितना है, 0.1, क्या 0.1 को मैं 10 देश्ट दी पावर, माइनस 1 लिख सकते हूँ, 0.1 को 10 देश्ट दी पावर, माइनस 1 लिखेगे, यहाँ पर value देखो, माइनस 0.75, 0.059, by 3 हो जाएगा, यहाँ पर, माइनस 1 उपर आजाएगा, प्लस 1, इन्टो 1 हो जाएगा, log to the best 10, 1 हो तो 1 ही होगा, तो एनसर देखो, यहाँ पर, calculate कर लो, 0.0, यह 0, यहाँ पर 0, 3, और 2, 0.019, और 0.075, माइनस, माइनस, यह तो माइनस में ही, एनसर आएगा, यहाँ पर, 7.919, अगर मैं इसको 20 पकड़ लू तो अप्रोग्जिमेट एंसर कितना आ रहा है जिरो पॉइंट में आएगा 77 0.77 पूल्ट इसका निकाला हमने रिड़क्शन पोटेंशल निकाला अगर मुझे ऑक्सिडेशन पोटेंशल निकालने के लिए अगर मुझे ऑक्सिडेशन पोटेंशल निकालना है तो रिड़क्शन पोटेंशल के उपर ठेम पहां पर आएगा के वाएं फ त्रेस्कि पार बन हो जाएगा नाहीं यह क्या हो जाएगा थे आरेस्व दीह पार और हो जाएगा वाण के ागे आ गया तो धुक्ष्ट पीपावर फिर बन हो जाएगा यहां पर इसको कि ना करो यह घ इस am कि उपर जाके वह प्लस वन हो जाएगा ना माइनस वन है वह प्लस वन हो जाएगा दॉक्सरेशन पोटेंशिल कितना होगा प्लस जिरो पॉइंट सेवन सेवें वोल्ट शर्वरी सही है समझने आया है लॉक अथरव बोलो लॉक टेंग की वैल वन होती है शर्वरी अगर वैसे भी लिखा तुमने वन को मैंने वन ही लिखा हुआ है कोई यह नहीं है बोलो अथरवाट क्या डाउट है और किसी को डाउट है इसमें अगर्ट नहीं हो रहा है मैं आप बोलो मैं हमें तो सी यार से सी यार थ्री प्लस के लिए निकालना था ना रिड़क्शन पोटेंशियल तो हमनी उल्टी रिएक्शन क्यों ली अगर तू सी यार से सी यार सी प्लस में जाएगा तो तो ऑक्सिडेशन होगा अगर तू बोल रहा है सी यार से सी यार थी प्लस जाएगा तो जीरो से प्लस त्री जा रहा है मतलब तू थी ट्रीक्टोन लॉस कर रहा है तो यह तो ऑक्सिडेशन होगा तो तो इसके लिए निकालेगा तो यह वैजवाल जाएगी तो किसी के लिए निकाल सकते हैं ठीक है अभी क्लिया है ना अभी जड़ और किसी को डाउट है जो थो आगे बढ़ा अभी यह तो हो गया सिंपल कोशन जो बोर्स के एक्जामें पूछे जा सकते बट अभी कॉम्पेटिटिव एक्जामें कोशन इस तरह से डारेक नहीं पूछा रहा है गा अभी देखो थोड़ा सा अलग फाइं पूछन नमबर थर्ड फाइं ए एम एफ उपसे शेल दिया है क्रोमियम सॉलिड क्रोमियम थ्री प्लस दिया हुआ हुआ है कॉंसेंट्रेशन है कॉइंट वन मोला सॉलिड ब्रीज फी टू प्लस यह किता है टू प्लस जिरो पॉइंट जिरो वन मोला और यहां पे दिया है फी सॉलिड यहां पे वैलू दिये गीवन पी नॉट सी आर फ््री फ्लस से सी आ इस एक्वोल तू मैनस जिरो पॉइंट सेंट फवाऍट फ़ीं फ्लस से फी दिया हुआ है माइनस जीरो पॉइंट पॉर फाइब आपको पूछा है इसे वही वूपर वाला जो मैंने लिखा वही इसे पहले आप लोग ट्राय करोगे क्योंकि जितना आप ट्राय करोगे उतना सही क्या क्या ट्रिक्स उसक्ते हो कैसे ही कर सकते हुझे पटाओ उसके बात में सब्सक्राइब पतला मुझे समझ में आना चाहिए कि गल्थी कहा पर हो रही आप तो इसे निकालना है एक सेल रिप्रेजेंट करके दिया हुआ है पहले सेल रियाक्शन लिखो पुरी सेल रियाक्शन लिखोगे तो आइंसरा आजाएगा तो झाल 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 बस मुझा एंसर चाहिए क्या निकालना इसे निकालना है पॉम्रा लिखो कैसे कर सकते हो सोचो एक रोमियम का से लें एक एफी का से लें सिंगर इलेक्ट्रोड पोटेंशन में यह नहीं निकाल सकते हो सिंगर इलेक्ट्रोड का आप यह नहीं कैल्कुलेट कर सकते हो पूरा सेट अप चाहिए वसके लिए कर दो मैं अभी किसी का नहीं आ रहा है एंसर हाँ कॉंसेंट्रेशन अलग दी है इसलिए तो नॉस्ट्रिक्वेशन निउस कर रहे है कॉंसेंट्रेशन अलग है इसलिए नॉस्ट्रिक्वेशन कर रहे हैं कॉंसेंट्रेशन से होता तो यह कैठर माइनस यानोट से निकाल लेते हैं और कोई कर भा रहा है प्रिटी आलोग अभी शेकर पार हो कि नहीं अकाइशा संकेट कोई आइंसर आ रहा है साहील किसी काइशन नहीं अमी तक है चलो मैं कर दूँ वी बात नहीं एक मैं करके देती है कि क सहेती है आप लोग कर पारा होसा अथाम मज़ाद आम पलगवं फुनकि moon क्रेंशा संचा नहीं कि कैसे करना न मैं तु आपको हिंत दे जी मैं कि सेरप्रेश्यंटेशन विको सेराय वी DR दिया है उससे रितने संद्ट वेशन और लेकिशन करना सब्सक्रा या 25 degrees Celsius फिर नहीं भी घिया होता है तो में माल लेती। ठीक है 25 degrees Celsius पर इन और से निज जिरो पॉरण जिरो फाइन अपॉर्ट एंपॉर्ट एंड पॉर्ट पॉर्ट पॉर्डु पॉर्टर पॉर्ट पॉर्टर यही तो फोर्मुला है दे करें पहले हम से रीक्शन लिकेंगे वन यहां से 3 electron निकल रहे हैं सही है ना यह क्या हो रहा है क्यों सी रियाक्षिन है Oxidation reaction Fe 2 Plus से Fe जा रहा है क्या पोर्ड है reduction होगा मतलग Fe 2 Plus कहां पर जा रहा है Fe में जा रहा है तो 2 electron gain करेगा और किसमें convert हो जाएगा कर लिखा था आप लोगों होने ऐसे ठीक है अभी मैंने कहा कि number of electron loss और number of electron gain कैसे होने चाहिए same होने चाहिए तो इस reaction को मैं 2 से multiply कर दूँ और इस reaction को मैं 3 से multiply कर दूँ यह बाद मने कर बताई थी देखो क्या रहा है यह हो जाएगा टू सीया ठीक है प्लस यह यह 나ब यह इल्लैक्क्रॉण के साथ कैंसल थिछी इलेक्ट्रॉण 3 into Fe 2& ऐसे प्लस आजाएगा ठीक है यह solid statement यह यहां पर देखो तू इन्टु यह आजाएगा क्या यहां तक बात समझ में आई है अभी F2 प्लस देखो F2 प्लस क्या यहां पे इसका कॉंसेंट्रेशन दिया है 0.01 मोला सी आपको इनौर से नहीं दिया आपको इनौर से नहीं दिया तो आप कैक्षट कर रो इनौर से एक तो इकाथोड क्या होगा एनौर होगा एक यह क्या हो माइनस 0.45 यह भी देख लेंगा इसका oxidation potential है 3 प्लस से 0 reduction potential 2 प्लस से 0 reduction potential बाइनस 0.45 माइननस जी को जाएगा कितना आजाएगा 7.5 यह 0 7 अपकना यह 1 और यह फोजाएगा वन एकवन 105 003 004 004 005 बात समझिमें अभी साखों एक्वल की सेजी 10 मेंस 0.059 अपां एक लॉक्ट पूड़क्ट अपन रिएक्टंट पूछ यहाँ तक से ए इस निकालना है इन एक लिकाई है यहां पर देखो two into three six six electron है यहां पर लॉक्त नॉड़क्त कुछ सा होगा सॉलिड का तो वन होता है प्रोड़क्त होगा सीय क्पलस यहां पर क्या CR3 plus raise to the power कितना लेना है 2 CR3 plus इसका coefficient भी लेना है हमें 2 यहाँ पे F2 plus raise to the power कितना हो जाएगा यहाँ पे 3 हो जाएगा यहाँ पे कितना हो रहा है 3 हो रहा है चलो निकालो यहाँ पे 0.30 minus 0.0591 by 6 log to the best 10 CR3 plus को concentration 0.1 0.1 को मैं रिख सकते हूँ 10 raise to the power minus 1 raise to the power 2 यहाँ पे 0.01 10 raise to the power minus 2 raise to the power कितना हो जाएगा 3 इसका answer निकालो निकाल सकते हो क्या 10 raise to the power minus 1 तो यह जो minus 1 ही रहेगा यहाँ पे 6 हो जाएगा minus 3 दूट 6 उपर जाएगा 2 minus 2 4 मतलब 4 10 raise to the power कितना आजाएगा 4 3.30 0.0591 by 6 और यह हो जाएगा लॉप to the base 10 4 और वैने कहा था लॉप 2 की वैलू याद रखो अगर याद रखनी है तो ठीक ने लॉप 4 लॉप to the base 10 4 10 raise to the power 4 चाहिए जलत हो रहा 10 raise to the power पोर आगे आजाएगा चैने तरह इस फाएंसर पोर आगे आजाएगा 6 3 2 0.2 का 2 से हो जाएगा तो 1 0 एंसर आएगा approximate point अच्छा थरो गुड 0.26 0.26 ओल्टारा है सही है अब समझ में आया कैसे करना है क्लियर हुआ है अभी चला अगर क्लियर हुआ है तो दूसरा मैं आपको देता हूँ आप खुड प्राइक करोगे और किसी को डाउट है नमर आप एलेक्टों एंकी वैलू सही सही रखना है एंकी वैलू गरत कर दोगे कर दो कर दो कि अधिश्ट कर दो दो कि अधिश्ट कर दो दो खुड़ा कि और कि अधिश्ट। ऐसिए से कीजिव सो Arkne Fitzograff कीजिवाइशन कीसका होगा सपेडन से किरसे समझाइब भी थी प्लग मैं से कर रहा है सियार से चलिवाँ से प्लस से मैं सतलब क्या कर रहा है कर दो और डेक्ट्ट्ट्रॉन क्या कर रहा है नंबर ऐलेक्ट्रॉन से दोनों सेम चाहिए जब भी cell reaction लिखते दोनों सेम चाहिए इसको 2 से multiply करना पड़ेगा और इसको 3 से multiply करना पड़ेगा तो मैं 2 से multiply करो तो 2Cr हो जाएगा यहां पे 2Cr3 प्लस हो जाएगा और यहां पे 6 इलेक्ट्रों हो जाएगा अगर मैं इस reaction को 3 से multiply करो तो यह 3 एक्ट्रों हो जाएगे और 6 इलेक्ट्रों 6 इलेक्ट्रों मैंने कर बताया था एक क्याथोड माइनस की एंडोड ठीक है एक क्याथोड और यह वाला से मतलब तू प्लस से 0 जा रहा रहा रिड़क्शन पोटेंशन दिया है तो माइनस 0.45 माइनस माइनस प्लस 0.75 तो यह हमारा आगया इन और से 0.30 इन और से की वाग्ट्रों 0.0591 एंटर होता है नम्रों एलेक्ट्रों लॉस्ट गेंड जो भी है उसको कितना है 6 इलेक्ट्रों देखो यह 2 इंटो 3 6 मैं किया नहीं आप समझ दो यह 6 एलेक्ट्रों लॉक्ट्रों प्रॉडक्ट को हमेशा 1 मानना है तो यह क्या हो जाएगा थे क्या है अब है समझना आए है शेकेंड लावस्ट एक में क्या हुआ हुआ टेंट रिस तुल इपावर माइनस वन का टू तो टेंटर्थ वीज़्य वेर माइनस टू हो जाएगा टेंटर्थ दू पावर माइनस अभी वह आप करोगे और सब लोग आप एंसर करोगे मुझे। ऐसे बहुत सारे कोशन करते हैं, यह कि नुए। सिब थोड़े अलग अलग टाइप रहेंगे, थोड़ा साथ चेंज होते जाएंगे, हर इसमें। परण तुरण ट्युक्ट होते हैं, यह कि नुए। छैएंगे और चैएंगे होते हैं, यह कि नुए। Zn से Zn2 प्लस 0.1 molar दिया हुआ है, salt bridge, Sn2 प्लस से इसका concentration दिया है, 0.001 molar और यहां से Sn, यह solid state में, यह भी solid state. E0 T1, Zn2 प्लस से Zn is equal to minus 0.76 molar. E0 Sn2 प्लस से दिया हुआ है, Sn का minus 0.14 molar और आपको क्या calculate करना है? E से, E आमें पाउँ से, क्या calculate करना है? E से. E सही सही से अपने calculate करना है. झाल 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 आया किसी का एंसर आया किसी का एंसर बस आंसर चाहिए मुझे कोई चेंज नहीं है इस वैलू चेंज की है मैंने बाग की स्टेप बाज स्टेप वही चलना है प्रतीक गलत हो रहा है प्रतीक आदर्श वेरी गुट सूरज गलत हो रहा है क्या सूरज अप्रोग्सिमेट निकल रहा है क्या तब भी ज्यादा आ रहा है अप्रोग्सिमेट में भी ज्यादा आ रहा है बुड़ अथर बुड़ साहिल साहिल माइन साहिन आ रहा है अब चेक कर बुड़ शुभम सबसे आइंसर चाहिए मुझे क्योंकि कंसेप्ट मैंने समझा दिया है अगर आएंगे बुड़ के एक्जामें तो इसी तरह के कोशन आएंगे जेही में भी इसी तरह के कोशन आएंगे हाँ सूरज अब सही है साहिल एक बार साइन चेंज कर मतलब चेक कर माइनस में आ रहा है या प्लस में आ रहा है जोल अभी तक एंसे निया आया है सत्याम एंसर करेक्ट है माइनस है की प्लस है वो कंफर्म करा मुझे अथार हो किया है ना हम हाँ गुट ठीक है सत्याम अभी एक प्रिती आंसर करो हाँ साही क्योंकि क्या होगा कि option में प्लस भी है माइनस भी है तो आपको ध्यान देना पड़ेगा ना क्योंकि चार option दिये हैं उसमें positive भी आ रहा है निगेटिव भी आ रहा है अधित्य अगर होता है तो ठीक है बड़त थोड़ा सा जादा ही अलग आएंसर आ रहा है आसपास है बड़ ठीक है कि पर्फेक्ट आंसर नहीं आया है कि साक्षी शरवरी हाँ 25 डिगरी से ही करना है अगर मैं दिया नहीं है मतलब समझ जाना 25 से ही करना है कि पृति अभी तख नहीं आया एंसर कि मुझे करना पड़ेगा शरवरी साक्षी गलत हो रहा है रिटेश कभी तो आंसर दिया करो क्लास में हो ना तो आंसर किया करो संकेट स्निया गुड शुबाम शरवरी एंसर नहीं आ रहा है अभी तक चलो इसका एंसर आ रहा होगा .56 डेख लो बागी लोग कितना एंसर आ रहा है इसका एंसर आ रहा है .56 इतना टाइल नहीं लगना चाहिए तुम लोग को बहुत ज्यादा हाँ जोए अब सही है .6 किसी को चाहिए समझा की चाहिए यह कर लोगे किसी को चाहिए कैलकुलेशन करके यह कर लोगे most आ रहा है ना ओके प्रदिक्या साक्शी क्या वोग चाहिए आपको ओके ठीक है यहां पर एक्षि को जैडलें से कहा जा रहे हो जो ब्लस में जा रहे हैं यहां से तो कर लोगर स से टूस्ट को चाहिए ओद हें कृगर प्षकी बंस से टू इल्य Stadium की रह ourselves कि ने यहां पर ZN2 प्लस बच्चा हुआ है और यहां पर SN, SN मतलब solid में रहेगा, यह भी solid में, उसका 1, SN2 प्लस का दिया हुआ है 0.001, ZN2 प्लस दिया है 0.1, ठीक है, यहां तर ठीक है, E0 से, E0 से, E cathode minus E anode, cathode गोल सा है, SN वाला, अभी तो चीज़ें इतनी याद हो जानी च जाहिए, minus minus plus हो जाएगा 0.76, 0.76, 0.76 minus 0.14, 6 से 2 गया, 6 से 4, 2, 7 से 1, यहां पर 6, 0.62 ओल्ट आ गया, 0.62 ओल्ट इसे, E is equal to, E0 से, minus 0.0591 by N, log to the base 10, product upon reactant, E0 से कितना निकाला, 0.62, minus 0.0591, N की वैलू कितनी, number of electron lost or gain, 2 electron ही यहां पर, log to the base 10, product क्या है, reaction में देखो यह वाला, 10 raise to the power कितना होगा, minus 1, reactant क्या है, 0.001, तो क्या मैं 0.001 को, यहां पर 1, 2, 3, 10 raise to the power minus 3 लिख दू, 10 raise to the power कितना लिखा मैंने, minus 3 लिखा, minus 3 उपर चला जाएगा, 3 हो जाएगा, तो यह 2 आ जाएगा, 2 के साथ को cancel हो जाएगा, 0.62 minus 0.0591, तो के साथ 2 cancel हो जाएगा, यहां पर, तो आ जाएगा, 0.56, 0.56, ठीक है, clear हुआ है, चलो, पिक और पोश्यों, थोड़ा साथ, अलग, यह तो सेम था, जो आपने पहला किया था, वही था, आप लोगों ने बोला, इसले मैं जो चलो, ले लो, और इसमें सिर्फ वैलू चेंज की थी थी बस, और रियाक्शन भी चेंज थी लेकिंगे, जो स्टेप थे, सब उसमें सेम थे, प्लस में निगेटिव, ना माइनस में ध्यान देना, है तो इसमें बढ़ जाएगा, और यह थोड़ा सा अलग, यहाँ पर ग्यास आया है, ग्यास की बात कर रहे है, देखो, जो भी नंबर होगा, जार दो, प्लाटीन, यहाँ पर है है यह दिया है ग्यास में, और इसका जो प्रेशर है, वन बार है, वन बार है, वन बार है यहाँ पर डबल लाइन दी है, है, एच प्लस, एकवर्स और इसका कॉंसेंट्रेशन है, वन मोलार, ठीक है, यहाँ पर है, यहाँ पर एच प्लस, यहाँ पर सॉल्ट ब्रिच लगाया है यहां पर है m plus 4 कोई होगा प्लस कि स्टेट में है एक बस में नहीं कि लिए रहा है m two plus में यहां पर फिर से लिए इनर इनर्ट इलेक्टोड, प्लाटिरम इनर्ट इलेक्टोड है, वो यूस करते हैं और यह सब चल रहा है at 25 डिग्री सेंसेंस पे, यहाँ पे आपको दिया है, इसेल दिया हुआ है, इसेल की वैलू पहले ही दिया है, 0.092, 0.092 ओल्ड, पहले सी दिया है, इनर्ट दिया हुआ है, एम, प्लस 4 से, एम प्लस 2 तक यहाँ पे दिया है, 0.15, 0.151 ओल्ड, यहाँ पे दिया है, इनर्ट, एच प्लस से, 1 बाइ 2, H2, is equal to 0, देखो यहाँ पे, यह जो एक special kind का सेल होता है, that is a standard hydrogen electrode, और उसका electrode potential हमेशा 0 होता है, this is called as a reference electrode, तो अभी भी single electrode का हम potential नहीं निकाल सकते हैं, तो एक electrode हम ऐसा लेते हैं, और उसका potential हम 0 assume करते हैं, तो यह चीज यहाँ रखना है यहाँ पे, अभी तो यह आगे पड़ेंगे हम, और आगे पड़ेंगे, आपको क्या निकालना है, आपको calculate करना है, M2 प्लस से, M4 प्लस यहाँ पे, is equal to the ahead 10 raised to the power x, और आपको का है, find x, कर पाओगे, कर पाओगे यह reaction, पही है, same cell representation है, ट्राय करना चाहोगे आप लोग, चरो ट्राय करो, किसी का आजाए, ओके, चरो ट्राय करो फिर, ट्राय तो करना बनता है, find x, अगर कर पाओगे तो बहुत बड़ी बात है, यह तो, स्टेप बाइ स्टेप चलो, क्या है, अलग क्या हिया, अलग कुछ नहीं है, स्टेप बाइ स्टेप चलो लाए, जितना आम ने किया वैसी नर्ग, 25 degrees LCS पह, 0.059 by N, लोग तो बेस्टेंग प्रॉडक अपन रियक्तर वही युस्टरू, ग्या से पार्शल प्रिशर दिया है, ग्या से उसका पार्शल प्रिशर दिया है, कोई तो है, जो क्लास में करके दिखाएगा, मुझे इसका एक्स का एंसर लाके दूख है, पार्शल प्रिशर बन बाद, बन बाद इस नहीं मन एटियम, हुआ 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 है, 2 hydrogen 2 electron loss होगा H2 से H plus 2 electron loss M4 से M2 plus जा रहा है 2 electron gain कर रहा है बता रिया मैंने सब चलो मैं करूँ नहीं आ रहा है किसी को नहीं शुगा उतना तो नहीं आ रहा है X की value एक है यह शुगा अच्छा मुझे ही करना है चलो ठीक है नहीं उतना तो नहीं आ रहा है चलो कोई difficult नहीं था कोई नहीं था देखो यह oxidation है यह reduction वाला soil bridge बीच में है क्या बात करें प्रतिक सही answer है very good विल्कुल सही answer निकाला प्रतिक मैं बता दूँ यह 2017 का यही advance का question था दूजार सत्रा में था यह advance का शादी कोशन है गुट प्रतिक और किसी ने निकाला है और किसी ने answer निकाला यह चलो हो गया प्रतिक ने निकाल लिया और किसी ने निकाला चलो कोई बात नहीं स्टार्ट करते हैं अभी देको easy था ऐसा भी कुछ hard नहीं था बस तोड़ा सोचना था एच टू से एच प्लस जा रहा है एच टू से एच प्लस रियाक्शन बैलेंस करना है तो यह टू होगा तो यहां से दो इलेक्ट्रॉन लॉस मतलब यही तो ऑक्सिडेशन हुआ यही तो ऑक्सिडेशन हुआ एच टू से दो इलेक्ट्रॉन गेर हो जाएगा यह क्या फॉक हुआ एम टू प्लस रिदक्शन हो गया तू इलेक्ट्रॉन के साथ तू इलेक्ट्रॉन कैंसल हो गए गुड प्रिदी वेरी गुड क्या बात है अब तो तो तुम लोग अच्छे से कर रहे हैं है ए एम टू प्लस डेखो यहां पर र्याक्शन हो यहोगी है फ्वर्स एलेक्शन होगा यहां से मिल जाएगा एम यहां यहां तक तो शार्ट कर लिया होगा आप लोगों ने, यहां तक तो बात बन गई होगी आप लोगों से, अब यहां से आपको निकालना है, यहां से क्या निकालना है, E naught से, E naught से, E cathode, minus E, I naught, cathode यह वाला है, MN वाला, यह कितना होगा, 0.151, minus and load का कितना दिया है, यह को standard यह, 0 दिया है, मतलब 0.151, यह भी बात सही है, सही है, फो में लिको, E cell is equal to E naught cell, minus 0.059, यहां पे end, log to the base 10, concentration of product upon concentration of reactant, concentration of product upon concentration of reactant, E cell की value दी है, देखो, ध्यान था, आप लोगोंगा, E cell दीया था, 0.092, E naught से निकाला हुआ है, 0.51, minus 0.059, यहां पे कितना है, N की value 2 आजाएगी, log to the base 10, product देखो, क्या है, product है, H plus raise to the power 2, यह है, H plus raise to the power 2, और यहां पे M2 plus है, दोनों को add, multiply करना पड़ेगा, reactant क्या है, partial pressure, इसका hydrogen का, इस तरह इसे लिखोगे न, concentration लिखोगे तो partial pressure लिखोगे, यहां पे क्या हो जाएगा, M plus 4 हो जाएगा, यहां पे, ठीके, तो यहां पे देखो, क्या हो रहा है, 0.092, 0.151, minus 0.059 by 2, log to the base 10, H plus raise to the power 2, तो यह 1 का 1 ही होगा, यह 1 का 1 है, M, 2 plus, और यहां पे, partial pressure of hydrogen, 1 बार दिया है, यह भी 1 हो जाएगा, और यह हो जाएगा, M plus 4, अभी देखो, 1 के साथ 1 कैंसल हो रहा है, 0.092, 0.151, minus 0.059 by 2, log to the base 10, यह क्या दिया हुआ है, इसकी value दी है, यह वाला, यह वाला, देखो, 10 raise to the power x, क्या दिया हुआ है, 10 raise to the power x, तो 10 raise to the power x क्या हो जाएगा, यहां पे, देख लो, value लिकाल के, 0.092151, इसको calculate भी कर सकते हो, 0.059 by 2, और यहां पे हो जाएगा x, यहां पे हो जाएगा x, चलो, आप आगे calculate करो, बता हो भी इसका ऐसे तो बता सकते हो ना मुझे, इसका ऐसे तो बता सकते हो, अभी कितना आया है, पुछनो निकालो जल्दी से, बुट शुवब, अब सईएगा, और किसी का निया एंसर, अभी यह भी नहीं, आगे calculate कर सकते हो, बुट सब्सक्राइब, अगे, साहिल नहीं, शरवरी गलत हो रहा है, साक्षी गलत हो रहा है, साक्षी साहिन गलत हो रहा है, जोएल गलत हो रहा है, अइंसर कैसे निकाल रहे हो, 0.092, माइनस, 0.151, माइनस, माइनस, प्लस हो जाएगा, यह 0.592 बचेगा, यह कितना हो जाएगा, 591 अगर मैं कर दू, तो अगे अगे तो 2 आना चाहिए, जोएल, यह कितना आ रहा है, 0.76 कैसे आ रहा है, एंसर तो 2 आ रहा है, 0.76 कैसे आ रहा है, इसमें भी देखो, इतना करके, calculation गलत ही आ रहा है, इसको 591 कर देंगा, अगर confusion हो रहा है तो, मतलब इतना आगे बढ़के भी, calculation गलत ही हो रहा है, calculation गलत ही हो रहा है, अब से, क्या करें, अब ऐए, 0.2 कैसे आएगा, 0.2 कैसे आया, क्या कर लो, देखो, 0.059 by 2x, यह लेकिया हो, एक साइड में, 0.151 minus, 0.092, चलो करो अभी यह, 0.0151, तो 1 से यहां पर, 1 से 2 यहां पर, यह 9 हो जाएगा, यहां पर, 15 से 9, यहां पर 16 से 9, तो यह 5 हो जाएगा, 0, 0.059 यह तो आ रहा है, यहां पर, यह भी 0.059 by 2 है, x, यह तो कैंसल हो जाएगा, यहां पर, x is equal to, क्या हो जाएगा, 2 तो आ रहा है, भाई, 2 आ रहा है ना, हां, तो 2 आ रहा है ना, यहां पर, तो इस तरह के, हमें कोशन करने हैं, यहां पर, यहां पर यूजिंग नर्स इक्रेशन, यह कोशन में खुद्बता रही कि 2017 में, अगर आपको देखना चाहिए, तो आप प्रिमियस यह के पेपर देखो, प्रिमियस यह के पेपर में, आपको यह कोशन मिलेगा, जेई के पेपर में, ठीक है, तो यह यह का कोशन था, और बहुत ही इजी था, अगर कंसेट क्लियर है तो, मतलब कॉंसेंट्रेशन दिया है, तो वन मोलार है, 0.1 मोलार है, 0.02 मोलार है, तो उसको 10 रेस टूदी पावर की फॉम में लेके आया कुरो, तो आइंसर इजी निकलेगा, अगर partial pressure दिया है, जो हम क्या लिखाते हैं, concentration, reaction, quotient निकाल रहे हैं, concentration दिया है, तो 0.01 मोलार, 0.02 मोलार, 0.03 मोलार दिया रहेगा, पारशल प्रेशर दिया है, तो 1 ATM दिया जाएगा, 2 ATM दिया जाएगा, तो उसमें ध्यान देना है, गलती कहाँ पे हो रही है आप लोगोगी शायद calculation में ही गलती हो रही है और boards में देखो, boards में जो calculation होते हैं, point में होते हैं, वो करने ही पड़ेंगे बड़ आप जब J.E.O. need की exam दोगे, तो उसमें जो calculation होते हैं, वो approximate होते हैं, मतलब बहुत जगे पे value cut हो जाती हैं, जैसे अभी हमने देखा, कि 0.059 आ रहा है दोनों side में, तो ये दोनों value cut हो रही थी, मतलब आगे जाके हमें कोई भी जादा और calculation करने की ज़रूरत ना पट concept clear होना चाहिए, कि अगर में ये value रब दो, चलना तो अपनी इससे, जैको concept बाद में सोचना है, हमारी जो method है, जो हम calculation कर रहे हैं, उसी से हमें आगे बढ़ना है, उसी calculation से हमें आगे बढ़ना है, तब जाके हमारा calculation, step by step चलोगे, तो step solve होती जाएगी, और हम answer निकाल जाएगे, बट पहले ही अगर आप वही रुख जाओगे, सोचोगे नहीं क्या करना है, तो फिर problem आ सकते हैं, फिर तो बिल्कुल पका problem होगी ही होगी, तो चलो कुछ होमक देती हूँ पहले में अभी आपको, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे, तो कुछ कोशन सौल करोग पहले आप लोग पहले, एट में अगर, और आपको पता है कि होमक सब्मिट करना ही है, र्यक्द demon, कर से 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 सिंइ, आपको को आपको लेएक, ä सिंइ कर एंगे ऊपको लेएक, कि एन र TE एंगे एंगे और एंगे खिल्यों में और केडमियम केडमियम टू प्लस दिया हुआ है पांसेंट्रेशन बन मोलार ही है एजी प्लस बन मोलार और यहां पे दिया है एजी ए नॉट ऑफ केडमियम दिया हुआ है माइनस जिरो पॉइंट फोर जिरो ट्री ओल्ट एड इनॉट एजी दिया है कभी इस तरह से भी देटे इनॉट एजी दिया हुआ है जिरो पॉइंट सेवें नाइन नाइन फोल्ट एकेड जैवन रिखो सेकेंड दो खलो आज कैल्कुलेट इसे एलुमिनियम सॉलिड स्टेट एलुमिनियम प्लस थ्री है वन मोलार दिया हुआ है से यू टू प्लस वन मोलार कॉपर सॉलिड में एजिए नौट एलुमिनियम माइन सब्स फ्री फ्री नौट वन पॉइंट श्री इसे वाँ एलूमिनियम माइन सब्स वन पॉइंट श्री फोल्ट एंट श्री यू दिया हुआ है पॉइंट्री फॉर पॉर्ट ओके अब है तो जीरो पॉइंट हाँ फी तो गलत चेंज अफी तो आंसर चेंज हो गया है ना पॉइंट के वज़े से सब फिर तो कैल्कुलेशन बढ़ जाएगा और पॉइंट है चलो हो गया लिख लिए चलो मिलते हैं शान को यास यास अथर्व वही है वही है यह सब्सक्राइब है यह सब्सक्राइब है यह चलने वाला है चलो फिर मिलते हैं यह तो कैल्कुलेशन कर लो और पुझे आंसर बता ना सेवन टुएट के बैच में ओके चलो बबाई वरिवन बाई झालो